सव्विधान को बदलने का समय आगया है सही सुना आप लोगों ने क्योंकि जितना भेधवाव सवविधान करता है उतना भेधवाव शायदी कोई और करता होगा Article 26 क्या है आपको पता है Article 26 आज से पहले जितनी भी सरकारे आई थी उन सरकार ने हिंदू विरोधी में इतने काम कर दिये कि हमारे पुष्टे खतम हो जाएगी लेकिन हिंदू विरोधी जो ये आर्टिकल लगा के रखे है वो खतम नहीं होंगे आर्टिकल 26 के बारे में आप लोगो थोड़ा सा मैं बता देता हूँ आर्टिकल 26 के अनुसार मस्जिद के अंदर से जितने भी पैसे जमा होते हैं वो मस्जिद का मौलवी उप्योग कर सकता है मस्जिद को बढ़ाने के लिए नया मस्जिद खुलवाने के लिए मदरसा बनाने के लिए और मदरसों के अंदर तालीब को तयार करने के लिए और बाद में तालीबान बनाने के लिए चर्च के अंजर जितना भी पैसा जमा होता है वो चर्च का जो पादरी होता है वो पोप होता है सिस्टर होती है फादर होता है वो सभी का सभी पैसा यूज कर सकते हैं उनके चर्च को बढ़ाने के लिए नया चर्च खुलवाने के लिए और उनी पैसों से Rice Back खरिद कर, तो ये रही इनकी आजादी, ये रही इनकी स्वतंत्रता, Christianity को लेकर, मस्जित को लेकर, लेकिन Article 26 के अनुसार, हिंदू कभी भी अपने मंदिर का पैसा अपने उपर खर्च नहीं कर सकता ना ही वो गुरुकुल चला सकता है और ना ही अपने मंदिर का पुना निर्मान कर सकता है ऐसा क्यों आर्टिकल 26 के अनुसार जितने भी हिंदू मंदिर है उन सभी का ताबा सिर्फ राज्य सरकार के पास है राज्य सरकार ने सभी मंदिरों का ताबा हाथ में ले संक्यक है वहाँ पर उसकी तुलना और उसकी आउकात रती भर भी नहीं है क्योंकि हम एक जूट नहीं है आटिकल 26 को सिंदु राश्टर से हटाना ही चाहिए और इस वीडियो को अधिक स्याधिक लोगों तक पहुंचा कर उनके को बताए और अपने धर्म को बचाए तब तक के लिए जैश्री राम